Delhi CM आवास को लेकर आम आदमी पार्टी और LG के बीच एक बार फिर नया विवाद शुरू हो गया है। बुधवार को तो बात इतनी बढ़ गई कि pwd अधिकारियों ने दिल्ली सीएम आवास को ही सील कर दिया। इससे पहले विजिलेंस विभाग की ओर से बंगले की चाबी को लेकर एक नोटिस जारी किया गया था। इसमें तर्क दिया गया था कि pwd को बंगले की चाबी नहीं मिली है। दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने पद से इस्तीफा देने के बाद पिछले दिनों अपने आधिकारिक आवास छह फ्लैग स्टाफ रोड पर स्थित शीश महल बंगले को खाली कर दिया था। दावा किया जा रहा है कि पूर्व सीएम के बंगला खाली किए जाने के बावजूद जो चाबी है वो pwd को नहीं सौंपी गई। इसी बात का पूरा विवाद छिड़ा। दिल्ली के पूर्व सीएम अरविंद केजरीवाल का आधिकारिक आवास छह फ्लैग स्टाफ रोड पर है और अन्य cm house की तरह ही इसका मालिक भी pwd है। ऐसे में जब कोई सीएम बंगला खाली करता है तो pwd उस घर पर कब्जा कर लेता है और उसकी इन्वेंट्री बनती है और फिर उसे विधिवत आवंटित किया जाता है। LG ऑफिस के सूत्रों की ओर से ये दावा किया जा रहा है कि पूर्व सीएम अरविंद केजरीवाल ने घर खाली तो कर दिया, लेकिन pwd को कब्जा नहीं दिया। LG ऑफिस की ओर से यह दावा किया जा रहा है कि ये बंगला अभी तक सीएम आतिशी को आवंटित नहीं किया गया है और उनका आवंटित आवास अभी सत्रह ए बी मथुरा रोड है। ऐसे में उन्हें दो घर आवंटित नहीं किया किए जा सकते। आरोप ये भी है कि सीएम आतिशी ने बिना अलॉटमेंट के ही अपना सामान उस घर में रखा और फिर उसे हटा भी लिया। LG ऑफिस की ओर से कहा गया है कि आम आदमी पार्टी चिंता ना करे, बंगला विधिवत इन्वेंट्री तैयार कर लेने के बाद सीएम को आवंटित कर दिया जाएगा। इस मामले में सबसे ज्यादा सवाल pwd पर है। विभाग की ओर से इस मामले में एक डिटेल रिपोर्ट तैयार की गई है। इसमें pwd की ओर से कहा गया है कि सीएम आवास खाली करने के बाद चाबियां वापस ले ली गई थी। सीएम दफ्तर के डेप्यूटी सेक्रेटरी सतेंद्र मोहन ने भी pwd के असिस्टेंट इंजीनियर को एक चिट्ठी लिखी है और इस चिट्ठी के मुताबिक केजरीवाल ने चार दस दो हज़ार चौबीस को अपना आवास खाली किया और उसी समय सीएम कैंप ऑफिस में मौजूद सेक्शन ऑफिसर मुकेश कुमार को चाबी सौंप दी गई थी। पांच अक्टूबर को pwd के जूनियर इंजीनियर करम सिंह यादव ने सीएम कैंप ऑफिस के सेक्शन ऑफिसर विजय कुमार को सरकारी आवास खाली करने की रिपोर्ट पेश की थी। दावा किया जा रहा है कि चार अक्टूबर को ही सीएम आतिशी ने pwd को सीएम आवास आवंटित करने के लिए अनुरोध पत्र भेज दिया था। वहीं सात अक्टूबर को गैड से सीएम आवास के संबंध में नो ड्यूज सर्टिफिकेट जारी किया गया। मुख्यमंत्री ने 6 अक्टूबर को दोपहर दो बजे सीएम आवास का दौरा किया। मुख्यमंत्री के दौरे के दौरान pwd अधिकारी भी साथ थे, जिन्होंने सीएम आतिशी को चाबियां सौंप दी थी। अब बताया जा रहा है कि ये विवाद दरअसल एक चिट्ठी से शुरू हुआ। 6 अक्टूबर को pwd के असिस्टेंट इंजीनियर की ओर से लिखा गया था। सीएम ऑफिस के स्पेशल सेक्रेटरी प्रवेश रंजन झा को लिखे पत्र में कहा गया था कि pwd को सौंपी चाबियां कुछ समय बाद वापस ले ली गई थी।
इन्हें सौंपने की प्रक्रिया बाकी है। इस पत्र में सीएम हाउस के अंदर इंस्पेक्शन और इन्वेंट्री का डिटेल स्टॉक करने की बात भी कही गई थी। तो अब इस विवाद में कहां जाकर विराम लगता है, ये देखना दिलचस्प होगा।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।